बिहार विधानसबा ने आज अपने त्यहाज का सबसे काला दिन देखा जो सदन में आसन यानि विधानसबा अध्यक्षी सर्वेश जर्वा होता है सर्वोच्य पद होता है वही आसन यानि अध्यक्ष रम सार हो गए भाजपा के मंत्री ने बीच सदन में विधानसबा अध् कर दी और सदन छोड़ कर चले गए कि अंदर पंचायती राजय मंत्री समराच चौदरी तेवर में आ गये मंत्री ने विधान सबाध्यक्ष को ही उंगली दिखा कर बोलना शुरू कर दिया मंत्री समराच चौदरी ने अपने शब्द को वापस लेने से इंकार कर दिया और भ क्या पासन के लिए ऐसे शब्दों का प्रियोग नहीं कर सकते लेकिन मंत्री समराच चौदरी अध्यक्ष से उसी लहजे में बात करते रहे विपक्ष की माने तो ये गलत है अध्यक्ष का अपमान है मंत्री को तुरत माफी मांगनी चाहिए आप कार्याले में तो अपने विभाग में थुरा समिट्चा कर लिजेगा बहुत व्यक्ष नहीं होना है आंसिक शुक्रात्मक है आप ये अपस लिजे इस सबको मांगनी अमंत्री इस सबको तुर रहा पास लिजे इस सबको अध्यक जी ऐसे नहीं चलता है आप आप पुछेगा इस तरह नहीं चलेगा बहुत ब्याकूल नहीं होईगे सदान रस्थागिप की जाती है सदान रस्थागिप की जाती है